नमस्कार, स्वागत है आपका टीआरटी हिंदी यूट्यूब चैनल पर। अगर आपका ईपीएफ में खाता है तो आज का यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी होने वाला है। जैसा कि अगर आप सभी लोगों को पता है, अगर आप लोग ऑनलाइन अपना epf passbook चेक करते हैं या आप अपने ईपीएफ से संबंधित ऑनलाइन क्लेम वगैरह करते हैं तो आपको यह अपडेट जानना जरूरी है। जैसा कि ईपीएफ की तरफ से 10 जनवरी 2023 को एक नया अपडेट आया है। इस अपडेट के बाद बहुत सारे लोगों को अपने ईपीएफ में login करने पर कुछ एरर आ रहे हैं और एरर ऐसा आ रहा है कि बाद में आपको परेशानी ना हो आने वाले समय में, तो इस एरर का समाधान भी है। आप इस समाधान को कैसे कर सकते हैं और क्या एरर है, और ये सारे ईपीएफ मेंबर को जरूर एक बार चेक करना है ईपीएफ खाता खोल करके, चाहे मोबाइल में हो या कंप्यूटर में हो, सेम प्रोसेस है। बस आपको सिंपली करना क्या है कि यूनिफील्ड की जो मेंबर पोर्टल है इसे विजिट करनी है। विजिट करने के बाद यहाँ आपको अपना यूएन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा डाल करके साइन इन करना है, जैसा कि मैं यहाँ पर अभी कर लेता हूँ। जैसे ही आप साइन इन करते हैं तो यहाँ पर ये देखिए काइंडली अपडेट योर पासवर्ड, ये एक नया अपडेट आया है। आपका जितना भी पुराना पासवर्ड है उसे यहाँ पर वेबसाइट पर अभी क्लियर कर दिया गया है। आपको नया पासवर्ड जनरेट करना पड़ेगा, चाहे आप ईपीएफ खाता ओपन कर रहे हैं या आप ईपीएफ का जो मेंबर पोर्टल है इस पर लॉग इन कर रहे हैं, दोनों में सेम प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पर करना क्या है आपको, यहाँ पर देख लीजिए old password, न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड का आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। सबसे पहले आप अपना पुराना जो पासवर्ड है आपका ईपीएफ का वो आप यहाँ पर डाल दीजिए। फिर यहाँ पे कहता है न्यू पासवर्ड, तो कोई एक न्यू पासवर्ड बना लीजिए, उसे फिर यहाँ पे कंफर्म कर दीजिए। कंफर्म करने के बाद इस चेकबॉक्स को आपको इनेबल करना है और गेट आधार ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना है। एक बात का ख्याल रहे, वर्तमान समय में आपके आधार कार्ड से जुड़ा हुआ मोबाइल नंबर चालू होना चाहिए, क्योंकि बिना ओटीपी सत्यापन के आप अपने ईपीएफ खाते का पासवर्ड चेंज नहीं कर सकते हैं। अब यहाँ पर देख लीजिए आपको आएगा an OTP has been sent to your Aadhaar link mobile number, और आपके जब और आपका जो मोबाइल नंबर है उसका लास्ट फोर डिजिट भी आपको देखने को मिल जाएगा। इससे आप कंफर्म हो जाएंगे कि आपका कौन से मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजी गई है। फिर यहाँ आधार ओटीपी सेक्शन के अंदर आपको अपना ओटीपी दर्ज कर लेना, जैसा कि मेरा ओटीपी यहाँ पर अभी आ चुका है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ आपको चेंज पासवर्ड पर क्लिक करना है और ये पासवर्ड अगर सेव करने के लिए कहता है तो सेव कर लीजिए आने वाले समय में। फिर यहाँ पर देखिए password has been change successfully, kindly log in with new password, तो क्लिक here login पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे ही आपका पासवर्ड यहाँ पे जनरेट होता है नया वाला, तो आपको मोबाइल पर जो नंबर रजिस्टर है आपके ईपीएफ खाते में उस पर भी एक मैसेज आता है कि dear member password for your UAN has been change successful. इसके बाद यहाँ पर आपको अपना यूएएन नंबर डाल लेना है और जो नया वाला पासवर्ड है वो पासवर्ड डालना है। फिर यहाँ पे जो कैप्चा आपको दिखाई पड़ रहा है उस कैप्चा को ख्याल में रखते हुए कैप्चा फिल कर लीजिए। ये फिल करने के बाद यहाँ आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर भी आप देखेंगे कि आपका यहाँ पे साइन इन बड़ा ही आसान तरीके से हो जाएगा। और यहाँ पर देख लीजिए मैं अपने पोर्टल पे आसानी से साइन इन हो गया हूँ, कोई परेशानी नहीं हुई है। तो ये अपडेट है ईपीएफ की, इस अपडेट का आप लोग भी फायदा उठाइए। अगर आप लोगों को नहीं पता है इस वीडियो को पूरा अगर आपने अभी देख लिया है तो आप लोग भी जाइए अपने ईपीएफ खाते को चेक कीजिए और अपना पासवर्ड चेंज कीजिए। धन्यवाद।